Hello friends, welcome back to my YouTube channel. मैं Dr. Parwej Khan। दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूँ, अगर आपके घर में बच्चे ने coin, सिक्का या कोई मेटल की चीज़ मुंह से पेट के अंदर निगल लिया है या खा लिया है तो क्या करना चाहिए। आज के वीडियो में मैं इसी के बारे में चर्चा करने वाला हूँ। सो फ्रेंड्स, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फॉरेन बॉडी इंजेक्शन वह वस्तु है जिसे बच्चे खेलते खेलते मुंह में रख लेते हैं और गलती से उसे निगल जाते हैं। अधिकांशतः छोटे बच्चे में यहाँ कंडीशन पाई जाती है। फॉरेन बॉडी को हम तीन कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। पहला है डेंजरस फॉरेन बॉडी ऑब्जेक्ट्स, जिसके अंदर बटन, बैटरी और मैग्नेट आते हैं। दूसरी होती है शार्प फॉरेन बॉडी ऑब्जेक्ट, जैसे कि सुई, पिन, सेफ्टी पिन, जो हमारी आंतों को नुकसान पहुंचा सकती है। इवन ये हमारी बॉडी में छेद तक कर सकती है। तीसरी है blank foreign body objects. Blank foreign body objects का मतलब होता है जो नुकीला ना हो, जैसे कि सिक्का, मार्बल, जो नुकीला नहीं होती है। तो जो डेंजरस फॉरेन बॉडी है और जो शार्प फॉरेन बॉडी है, यहाँ हाई रिस्क कैटेगरी में आती है और इसमें इमरजेंसी इंडोस्कोपी की ज़रूरत पड़ती है। जो ब्लैंक फॉरेन बॉडी ऑब्जेक्ट्स होती है उसमें मोस्टली बच्चे सिक्के ही निकलते हैं और जिसमें ज़्यादातर यह देखा गया है कि ये लैट्रिन के रास्ते निकल जाते हैं। तो इंडोस्कोपी की ज़रूरत किन बच्चों में पड़ती है, ये समझने के लिए आपको फॉरेन बॉडी ऑब्जेक्ट्स मालूम होना चाहिए कि किन बच्चे ने किस टाइप का फॉरेन बॉडी ऑब्जेक्ट्स निकला है। अगर बच्चे ने बटन बैटरी निकली है या मैग्नेट निकला है या फिर कोई शार्प ऑब्जेक्ट्स निकला है तो इसमें इमरजेंसी फॉरेन बॉडी निकालने की ज़रूरत है। दूसरी, अगर बच्चे फॉरेन बॉडी निकलने की वजह से कोई सिम्टम्स आ रहे हैं, जैसे कि उसको पेट में दर्द हो रहा है, खाना निगलने में दिक्कत हो रही है, गले में दर्द हो रहा है, तो वो हमें उस कंडीशन में भी इमरजेंसी फॉरेन बॉडी निकालने की ज़रूरत होती है, जिसे हम इंडोस्कोपी के दोबारा ही निकालते हैं। एक्सरे के अनुसार अगर सिक्का ऊपर ही होता है तो फोर्सेप्स की आ, मदद से इस सिक्के को आसानी से बाहर निकाल लेते हैं। कभी-कभी यह सिक्का थोड़ा भोजन के नली के नीचे या बीच में आ जाता है, तो ऐसी स्थिति में कोई इंस्ट्रूमेंट्स वहां तक जा पाना मुश्किल होता है। वैसी स्थिति में आप कोशिश कीजिए बच्चों को बल्क वाला फूड जैसे केला को बगैर चबाए चार पांच केला खिला दीजिए। आप बच्चे को कंटिन्यू केला खिलाते रहिए, हो सकता है केले के बल्क के साथ सिक्का नीचे आ जाए और लैट्रिन के साथ बाहर निकल जाए। अब बच्चा जब भी लैट्रिन जाता है उसको वॉच कीजिए, देखिए कि वो सिक्का निकल गया है कि नहीं निकल गया है। ज़्यादा चांसेस में ये सिक्का निकल जाता है और कुछ कुछ चांसेस में ये सिक्का नहीं निकल सकता है। अगर सिक्का कहीं फंस गया है तो बच्चे का पेट फूलने लगेगा, उल्टी आने लगेगी, मुंह से कुछ भी नहीं लेगा, उसकी लैट्रिन रुक जाएगी। इस तरह का सिम्टम्स वाले फीचर बच्चे में आने लगते हैं। ऐसी स्थिति में ऑपरेशन का भी ज़रूरत पड़ सकती है, जिसके माध्यम से उस सिक्के को निकालना पड़ता है। कुछ चीज़ों पर घर वालों को भी ध्यान देना पड़ता है। जैसे सबसे पहले उन्हें ये नेचर पता होना चाहिए कि फॉरेन बॉडी बच्चे ने कौन सा निगली है। दूसरा, बच्चे को उस समय खाने के लिए कुछ भी ना दे। और तीसरा जो सबसे इम्पोर्टेंट है कि बच्चों को उल्टी कराने की कोशिश बिल्कुल भी ना करे, क्योंकि कई बार उल्टी कराने के चक्कर में फॉरेन बॉडी ऊपर के हिस्से में अटक जाते हैं, सांस के नली में जा सकती है, जो बच्चे के लिए घातक सिद्ध हो सकती है। और अगर बच्चे को कोई सिम्टम्स हो तो तुरंत ऐसे हॉस्पिटल में लेके जाए जहां इंडोस्कोपी की फैसिलिटीज़ अवेलेबल हो, जिससे कि उसको वो उपचार मिल सके। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ इस वीडियो के माध्यम से मैं बताने में सफल रहा हूँ। अगर कोई बच्चा सिकल निकल लेता है तो आपको बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप तत्काल बच्चे को हॉस्पिटल लेके जाए जहाँ पर आपका बच्चा का सफल ट्रीटमेंट होगा। तो मुझे उम्मीद है आपको यह बहुत वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, और अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel को SUBSCRIBE नहीं किए है तो प्लीज़ चैनल को अभी SUBSCRIBE कर लीजिए। Thank you very much.